आज मैं आपको ऐसे थ्री साइंस के बारे में बताने वाली हूँ जिससे आपको ये क्लियर पता चल जाएगा कि वो पर्सन आपसे रिकनेक्ट करना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। अगर आप किसी पर्सन के साथ नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हो, आपके फ्रेंड, कोई भी वो स्पेसिफिक पर्सन हो सकता है जिसके साथ आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हो, आपका कम्युनिकेशन काफ़ी टाइम से नहीं हो रहा है और लास्ट कम्युनिकेशन आपका अच्छा नहीं हुआ या किसी वजह से कोई भी रीज़न हो सकता है, लड़ाई हो गई और अब आपकी बातचीत बंद है, तो अगर आपको इस तरह के तीन साइन मिलते हैं तो इसका मतलब है वो पर्सन आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं, रिकनेक्ट करना चाहते हैं और सम टाइम वो गिल्टी भी फील कर रहे हैं। तो sign नंबर वन होता है कि आप उस सिचुएशन को, उस चीज़ को भूल के आगे बढ़ चुके हो और अपने काम में खुद को बिज़ी कर चुके हो। आप कहीं पे भी हैं, ऑफिस में, कॉलेज में, और अपने काम में बिज़ी हैं, घर में पूरी तरीके से अपने काम में बिज़ी हैं, आप उस पर्टिकुलर पर्सन के बारे में सोच भी नहीं रहे हैं कई दिनों से, और अचानक से एक मोमेंट में आप बैठे हुए अपना काम कर रहे हैं, अचानक से आपके माइंड में एक स्वीट मेमोरी याद आ जाती है उस पर्सन की, उसी स्पेसिफिक पर्सन की जिसे अभी आप बात शायद करना भी ना चाह रहे हो, या कुछ लोगों में ये देखा जाता है कि वो पर्सन से आप नफरत करते हैं, फिर भी अचानक से उसी इंसान की कोई स्वीट मेमोरी आपके दिमाग में आ जाती है। आपको जैसे ही वो स्वीट मेमोरी आपके दिमाग में आती है, आपके चेहरे पे हल्की सी स्माइल आ जाती है। आप किसी मीटिंग में हैं, बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग में हैं, आप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, अचानक से आपके माइंड में उस पर्सन की मेमोरी आ जाती है और बहुत स्वीट मेमोरी, जो अच्छे मोमेंट थे वही क्लिक करते हैं। आप आराम से अपने एग्जामिनेशन में बैठे हो, अचानक से उस पर्सन की याद आ जाती है। आप कहीं ट्रेवल कर रहे हो, अचानक से उस इंसान की स्वीट मेमोरी। खास बात है इसमें कोई भी नेगेटिव मेमोरी नहीं आएगी, हमेशा स्वीट मेमोरी आएगी, जिसे एकदम से आते ही आपके माइंड में स्माइल आ जाएगा, आपके चेहरे पे स्माइल आ जाएगा, ग्लो आ जाएगा और आप उस वक्त उस चीज़ को भूल के फिर से अपने काम में लग जाएंगे। Sign नंबर टू होता है रिक्रिएट मोमेंट। ये यूनिवर्स क्या करता है कि लास्ट टाइम घूमने गए थे, वो सेम प्लेस, सेम कोई भी म्यूज़िक, वो सेम चीज़ आपके सामने रिक्रिएट होगी और उस सीन को देखते ही आपके माइंड में फिर से वो एक स्वीट मेमोरी आएगी और आपके चेहरे पे स्माइल आएगी। इसका क्लियर मतलब होता है वो पर्सन एनर्जी लेवल पे आपके साथ बार-बार कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहा है। और यहाँ पे खास बात है, हमें कभी भी उस इंसान की नेगेटिव चीज़ें याद नहीं आती और जो भी लड़ाई या चीज़ें हैं ये याद नहीं आती, हमेशा स्वीट मेमोरी याद आती है और हमें लगता है हाँ इस इंसान में ये चीज़ तो अच्छी थी, इस इंसान में ये बात तो अच्छी थी, हाँ आखिर मैंने इतना गुस्सा किया ही क्यों। Sign नंबर थ्री है कि अचानक से आप हो सकता है दो महीने चार महीने से उस इंसान से पूरी तरीके से कट हो चुके हो, बात नहीं कर रहे हो, उसकी शक्ल नहीं देखना चाहते हो, अचानक से आपका मन करेगा कि आप जाके उस इंसान की डीपी चेक करें, उसका स्टेटस चेक करें, उसकी फ़ोटो देखें। Sign नंबर थ्री है, आपको लगेगा ये आपके साथ हो रहा है, लेकिन एक्चुअली में वो पर्सन आपसे रिकनेक्ट करने की कोशिश कर रहा है दैट्स वाई आपके अंदर ऐसी फीलिंग आ रही है। वो आपको बार बार फ़ोटो के ज़रिए telepathy कर रहा है और इसकी वजह से वो बार बार आपका स्टेटस चेक कर रहा है, इसकी वजह से आपका मन करता है कि जाएं और उसका डीपी ढूंढ के देखें, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, कहीं पे भी उस इंसान की फ़ोटो देखें, तो ये आपको अचानक से ऐसा होने लगेगा। ये तीनों साइन क्लियर बताते हैं कि वो पर्सन रिकनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। भले फिजिकल वर्ल्ड में आप लोगों का कम्युनिकेशन बंद है, लेकिन एनर्जी लेवल पे आप एक एनर्जी हैं, वो पर्सन भी एक एनर्जी हैं, दोनों एनर्जी लेवल पे आपस में कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहे हैं। आपकी एनर्जी बिल्कुल साइलेंट हो चुकी है, आगे बढ़ रही है, लेकिन वो एनर्जी आपको बार बार कम्युनिकेट करने के लिए मैसेज भेज जा रही है। आप अपने काम में बिजी हैं, फिर भी आपके साथ ऐसा होता है। एक बोनस टिप मैं और बता दूं, सम टाइम क्या होता है कि इंसान अपने काम में लगा होता है, उसको अचानक से गुस्सा और इरिटेशन होने लगती है। उसे समझ में भी नहीं आता कि मुझे गुस्सा आ क्यों रहा है या मुझे इरिटेशन हो क्यों रही है। वो इसलिए होता है कि वो पर्सन बार बार आपको कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन आप उस फ्रीक्वेंसी को पकड़ नहीं पा रहे हो, इसलिए आपकी जो एनर्जी है, आपका जो सबकॉन्शियस माइंड है, वो आपको वो एनर्जी देना चाह रहा है, आप रिसीव नहीं कर रहे हो कॉन्शियसली। दैट्स वाई आपको गुस्सा आने लगता है, आपको इरिटेशन होने लगती है, आपके अंदर चिड़चिड़ापन आ जाता है। सो ये तीन पॉइंट थे, एक मैंने बोनस टिप बता दी। अगर आपके साथ रेजोनेट करते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइए, और आपके साथ कभी इनमें से कौन सा साइन मिला है वो भी बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।